डियर स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं हम Class 10th के लिए सब्जेक्ट Science को पढ़ना। जैसा कि आप जानते हैं, हम लोग अभी टेंथ क्लास के Science में फिजिक्स के एक सेक्शंस को पढ़ रहे हैं जिसका नाम है मानव नेत्र और रंग बिरंगा संसार। और रंग बिरंगा संसार, ये ऐसा मानिए जैसे हम लोगों का चैप्टर ख़त्म ख़त्म है, बस एनसीईआरटी के पीछे वाले जो क्वेश्चंस होते हैं बस उसको समझ लेना है, उसको नोट डाउन करते चलना है। इस तरीके से हम लोगों का ख़त्म हो जाएगा ये चैप्टर। तो जैसा कि जानते हैं हम लोग एनसीईआरटी के जो पीछे वाले प्रश्न होते हैं इस चैप्टर का, मानव नेत्र और रंग बिरंगा संसार का, इसके पिछले पीछे जो प्रश्न होते हैं उनके उनमें पाँच नंबर क्वेश्चन तक के हम लोगों ने डिस्कस किया था। चलिए हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स को समझते हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर सिक्स को समझा जाए कि क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या बोला जा रहा है। सिक्स नंबर क्वेश्चन नोट किया जाए। लिखा हुआ है, किसी निकट दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति को, किसी निकट दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति को दूरबिंदु नेत्र के सामने, दूरबिंदु नेत्र के सामने 80 सेंटीमीटर की दूरी पर है, 80 सेंटीमीटर की दूरी पर है, कॉमा, इस दोष को संशोधित करने के लिए, इस दोष को संशोधित करने के लिए आवश्यक लेंस की प्रकृति तथा क्षमता क्या होगी। ठीक है, देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि एक निकट दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति है और उसका सामने कोई वस्तु है, उसको कहाँ पर होनी चाहिए। हालाँकि 80 सेंटीमीटर दूरी नेत्र के सामने लिखा हुआ है, तो जो 80 सेंटीमीटर दूरी लिखा हुआ है एक तरीके का समझिए कि वो प्रतिबिंब दूरी है। लेकिन हम हमें समझना चाहिए दोस्त कि एक स्वस्थ व्यक्ति का दूर बिंदु कहाँ होता है, अनंत होता है। तो हम इसको उत्तर में लिखेंगे, उत्तर निकट दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति के सामने, निकट दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति के सामने वस्तु वस्तु अनंत पर होनी चाहिए, अनंत पर होनी चाहिए। उसके नीचे लिखेगा अतः वस्तु कहाँ होना चाहिए दोस्त? अनंत पे। तो वस्तु को हम लोग यू बोल सकते हैं और वस्तु दूरी हमेशा होता है माइनस में, तो माइनस अनंत हो गया, अनंत को इन्फिनिटी बोलते हैं, इसका मतलब हुआ अनंत। तथा भी का वैल्यू दोस्तों दिया है सवाल में 80 सेंटीमीटर, तो निकट दृष्टि दोष है तो इसका मतलब अवतल लेंस हुआ, इसलिए हम इसको कहेंगे माइनस अस्सी सेंटीमीटर। और फिर क्या बोल रहा है ना कि उस लेंस का उसकी क्षमता संशोधित करने के लिए कौन सा लेंस चाहिए और उसका क्षमता बताइए। तो आपको पता होना चाहिए निकट दृष्टि दोष से जब पीड़ित है व्यक्ति है उसको तो ठीक करने के लिए अवतल लेंस चाहिए। अब अवतल लेंस तो चाहिए, लेकिन ये बोल रहा है कि उसकी क्षमता निकालिए कि कितना डायोप्टर का, क्योंकि लेंस का क्षमता का ऐसा मात्रा क्या होता है डायोप्टर, यानी कि यहाँ पे हमें P का मान निकालना है, ठीक है। तो लेंस का क्षमता हमें निकालना है, तो लेंस का क्षमता हमें निकालना है यानी कि P का वैल्यू निकालना है। तो आप सबसे पहले समझिए कि P का वैल्यू कैसे निकालेंगे। तो P का फार्मूला होता है वन बटा में F, ठीक है। तो वन बटा एफ यानी कि फोकस दूरी, तो F कैसे निकालेंगे? तो अब आप यहाँ से चलेंगे लेंस सूत्र से, ध्यान दीजिएगा लेंस सूत्र से चलिएगा, क्योंकि यहाँ पे लेंस से रिलेटेड निकट दृष्टि दोष को ठीक करने के लिए अवतल लेंस चाहिए, तो इसलिए हम लोग यहाँ लेंस सूत्र से लगाएंगे। तो लेंस सूत्र आपको पता होना चाहिए क्या होता है, तो one by V minus one by U बराबर वन बाई एफ, यही होता है हम लोगों का लेंस सूत्र। अब v के जगह पे कितना रखिएगा आप, माइनस अस्सी, और माइनस तो खुद है, u के जगह पे रखिएगा माइनस अनंत इन्फिनिटी, और f का मान निकालना है तो एक बटा एफ का f छोड़ दीजिएगा। अब आपको यहाँ से पता होना चाहिए कि माइनस इसको लिख सकना है एक बटे अस्सी, और माइनस माइनस कट गया तो प्लस हो गया वन बटा इन्फानाइट बराबर वन बटा में एफ, ठीक है। अब आप समझिए इन चीज़ों को कि अगर कोई संख्या है और उस संख्या में अगर इन्फिनिटी से भाग दिया जाता है तो याद रखिए जीरो होता है। एकदम बिल्कुल समझिए, अगर मान लिया कि कोई ऊपर नंबर रहेगा, number N U M B R, जैसे मान लिया कि आठ में अनंत से भाग देना है तो इसका भी हो गया जीरो। दस में चाहे एक हज़ार में चाहे एक सौ में अगर अनंत से भाग देना है तो इसका हो जाता है जीरो। तो अब यहाँ पे क्या कीजिएगा आप, माइनस एक बटा अस्सी प्लस में यहाँ हो गया आपको जीरो बराबर में एक बटा एफ। तो यहाँ आप जीरो जोड़िएगा तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो एक बटा में अस्सी माइनस में बराबर एक बटा में एफ। तो इसकी सहायता से आप कुछ निकाल लीजिएगा, एफ निकाल लीजिएगा, समझ में आ रहा है। और एफ जितना आएगा, एफ माइनस में आएगा लेकिन जितना भी पॉइंट में आएगा चाहे कुछ भी, तो एफ का वैल्यू जितना आएगा, ध्यान दीजिएगा, एफ का वैल्यू जितना भी आएगा हम क्या करेंगे उसको एफ का वैल्यू जितना आएगा उसको हम लोग करेंगे दोस्त, फिर पी निकालेंगे। फिर लिखिएगा अब पी बराबर एक बटा में एफ, ठीक है। तो अब एफ का मान जितना आएगा यहाँ पे रख के पी का मान निकाल लीजिएगा पॉइंट में उतना डायोप्टर, यानी कि लेंस का क्षमता का ऐसे मात्रक को जो होता है डायोप्टर होता है, ठीक है। ध्यान दीजिएगा जो आंसर आएगा, आंसर लिख लीजिए, आंसर आएगा हम लोगों को माइनस एक पॉइंट टू फाइव डायोप्टर। कितना आएगा? Minus one point two five dioptre, ठीक है। अब माइनस वन पॉइंट, एक मिनट, यहाँ पे ना हम लोगों को सेंटीमीटर में दिया है, ध्यान रखिएगा, सेंटीमीटर में फोकस दिया है, तो यहाँ लगाइएगा सौ बटा में एफ, वन बटा एफ नहीं, सौ बटा में एफ, ठीक है। तो सौ बटा एफ लगाइएगा तो हम लोगों को आएगा सौ बटा एफ क्यों करेंगे हम यहाँ पे, एक देखिए दो तरह का फार्मूला होता है लेंस का क्षमता, एगो होता है वन बाई एफ, एगो होता है सौ बटा एफ। तो एक बटा एफ कहाँ लगाते हैं, जब हमको फोकस दूरी जो है मीटर में दिया रहता है तब एक बटा एफ लगाते हैं, और जब फोकस दूरी अगर सेंटीमीटर में दिया रहता है तब हम इसको सौ बटा एफ लगाते हैं। तो यहाँ सेंटीमीटर में न दिया है सब कुछ, भी सेंटीमीटर में है तो एफ भी मेरा सेंटीमीटर में आएगा, ठीक है। और जितना एफ आएगा उस एफ का मान नीचे रख देना है और ऊपर सौ कर देना है क्योंकि सेंटीमीटर है। और जब उससे भाग दीजिएगा तो आंसर नोट कर लीजिए कितना आएगा, minus one point two five dioptre. तो इतना आना चाहिए, ठीक है। अब जब इतना आ जाएगा तो उसके नीचे लिख दीजिएगा कि निकट दृष्टि दोष को संशोधित करने के लिए, निकट दृष्टि दोष को संशोधित, संशोधित का मतलब ठीक करने के लिए माइनस एक पॉइंट टू फाइव डायोप्टर क्षमता वाले, इतना है ना क्षमता आया है, तो वहां पूछ रहा था कि कितना क्षमता का और कौन सा लेंस यूज करेंगे, तो ये, ये वही बात को हम नीचे लिखेंगे कि निकट दृष्टि दोष को संशोधित करने के लिए माइनस एक दशमलव दो पाँच डायोप्टर क्षमता वाले अवतल लेंस का प्रयोग करना चाहिए, तब हम लोगों को ये फाइनल आंसर होगा। तो समझ रहे हैं क्वेश्चन क्या बोल रहा था। इस क्वेश्चन में समझिए कि न्यूमेरिकल के तौर पे आपको बनाना था, तो आप इसको बनाइएगा, आंसर मैच कीजिएगा, अगर हम आ, नहीं मैच करता है फिर से ट्राई कीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे। अब क्वेश्चन नंबर सेवन क्या बोल रहा है उसको पहले लिखते हैं क्वेश्चन, फिर आपको समझाते हैं। लिखा जाए क्वेश्चन, चित्र बनाकर दर्शाइए कि चित्र बनाकर दर्शाइए कि दीर्घ दृष्टि दोष को कैसे संशोधित किया जाता है। दीर्घ दृष्टि दोष को कैसे संशोधित किया जाता है। पूर्ण विराम। एक दीर्घ दृष्टि दोष युक्त नेत्र का, एक दीर्घ दृष्टि दोष युक्त नेत्र का निकट बिंदु एक मीटर है। निकट बिंदु एक मीटर है, ध्यान रखिएगा मीटर में दिया हुआ है। इस दोष को संशोधित करने के लिए, इस दोष को संशोधित करने के लिए आवश्यक लेंस की क्षमता क्या होगी? आवश्यक लेंस की क्षमता क्या होगी? पूर्ण विराम। यह मान लीजिए कि सामान्य नेत्र का निकट बिंदु 25 सेंटीमीटर है। यह मान लीजिए कि सामान्य नेत्र का निकट बिंदु 25 सेंटीमीटर है। सबसे पहले सवाल क्या बोल रहा है कि चित्र बनाना है। क्या बनाना है? चित्र बनाना है। चित्र बनाकर आपको दिखाना है कि किसी व्यक्ति को अगर दीर्घ दृष्टि दोष हुआ है, ठीक है, दीर्घ दृष्टि दोष यानी कि दूर दृष्टि दोष हुआ है, तो उसको कैसे संशोधित करेंगे, माने कैसे ठीक करेंगे, ठीक है। इसको हम लोग कोची द्वारा लिखेंगे, चित्र द्वारा बनाएंगे। ऐसे तो हम लोग जानते हैं कि दीर्घ दृष्टि दोष का मतलब कुछ हुआ, दीर्घ दृष्टि दोष का मतलब हुआ कि आ, वह दोष जिसमें दूर की वस्तु साफ साफ नजर आए, लेकिन निकट की वस्तु में क्या है, थोड़ा सा आ, साफ नजर नहीं आता है, सुस्पष्ट नहीं दिखता है, और इसको ठीक करने के लिए उत्तल लेंस का व्यवहार करना चाहिए, ठीक है। अब इसी चीज को आपको लिखना नहीं है, हमको चित्र द्वारा इसका बना के दिखाना है, ठीक है। तो चित्र तो हम लास्ट में बनाएंगे, लेकिन फिर उसके आगे क्या सवाल बोल रहा है कि एक दीर्घ दृष्टि दोष युक्त नेत्र को निकट बिंदु हम लोगों को एक मीटर है, और एक मीटर का मतलब जानते हैं सौ सेंटीमीटर होता है, यानी कि हम लोगों को यहाँ निकट बिंदु सौ सेंटीमीटर है, इसका मतलब है कि प्रतिबिंब हम लोगों को दिया हुआ है सौ सेंटीमीटर, लेकिन उसका सामान्य नेत्र का निकट बिंदु कितना होता है पच्चीस सेंटीमीटर, यानी कि वस्तु दूरी एक्चुअली हम लोगों को दिया है माइनस पच्चीस। तो सबसे पहले इसका जब हम आंसर करेंगे तो ये लिखेंगे सतवां का उत्तर, उत्तर लिखेंगे दीर्घ दृष्टि दोष को संशोधित करने के लिए, दीर्घ दृष्टि दोष को संशोधित करने के लिए उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। अब इसको लेकर किया जाता है तक पूर्ण विराम, उसके बाद नीचे से लिखिएगा कि दिया है, सवाल में और कौन सी कौन सी दिया है, तो हम लोगों को बोल रहा है कि निकट बिंदु उसका एक मीटर है, यानी वो हो, उसको मान लेना है, हम लोग मानेंगे प्रतिबिंब दूरी। प्रतिबिंब दूरी हो गया माइनस एक मीटर, और एक मीटर का मतलब कौन सी दोस्त, सौ सेंटीमीटर, माइनस में सौ सेंटीमीटर, ठीक है। अब इसमें वस्तु दूरी पूछ रहा है कि वस्तु दूरी, सॉरी पूछ नहीं रहा है, मतलब कि दिया हुआ है कि सामान्य नेत्र का निकट कितना होता है, तो 25 सेंटीमीटर। तो अब यही 25 सेंटीमीटर एक तरीके से वस्तु दूरी के जैसा काम करेगा, तो माइनस में 25 सेंटीमीटर, क्योंकि चिन्ह परिपाटी हम लोग पढ़े हैं, वस्तु दूरी क्या होता है माइनस में, तो माइनस पच्चीस सेंटीमीटर you का मान हो गया और भी का मान हो गया। तो बोल रहा है कि कितना क्षमता वाला हम इसको, कितना क्षमता वाला हम जो है से कि उत्तल लेंस लगाएंगे, ठीक है, कितना क्षमता वाला, क्षमता भी बताना है। तो V और U दिया हुआ है तो हमको कुछ ही निकालना है, P निकालना है, और P निकालने के लिए हमको मजबूरन F निकालना पड़ेगा, क्योंकि P का फार्मूला होता है, क्षमता का फार्मूला होता है एक बटा एफ, नहीं तो फिर सौ बटा एफ। अब सौ बटा एफ का यूज करेंगे कि एक बटा एफ का, तो यहाँ भी दोस्त हम लोग करेंगे सौ बटा एफ, क्योंकि सब जो है सेंटीमीटर में दिया हुआ है, ठीक है। तो अब यहाँ पे सबसे पहले लेंस सूत्र से चलिएगा, लेंस सूत्र से, तो जब लेंस सूत्र से आप चलिएगा, तो लेंस सूत्र से आप चलिएगा तो आपको जो है फार्मूला हो जाएगा one by V minus one by U बराबर वन बाई एफ, ठीक है। और जब यू एफ का वैल्यू कितना, यू का वैल्यू कितना रखिएगा, भी का वैल्यू तो माइनस एक बटा सौ और माइनस यू का वैल्यू माइनस पच्चीस बराबर में एक बटा एफ। तो ये माइनस से माइनस कट गया, यानी कि माइनस एक बटा सौ प्लस एक बटा पच्चीस बराबर में एक बटा एफ। तो यहाँ जो है, यहाँ से चलते चलते आप एफ का मान निकालिएगा, तो एफ का मान जो आएगा एक बटा तीन आएगा, ठीक है। आ, मतलब ये यहाँ पे सौ और पच्चीस का एलसीएम लीजिएगा तो सौ हो जाएगा और एक और चार तीन बटा सौ हो जाएगा, यानी कि बोल सकते हैं सौ बटा तीन होगा, ठीक है, सौ बटा में तीन। एफ का वैल्यू कितना होगा, सौ बटा में तीन। तो एफ का वैल्यू इतना आना चाहिए, मतलब आप इसको जोड़ घटाव कीजिएगा तो एफ का वैल्यू कितना आना चाहिए, सौ बटा में तीन। और एफ का वैल्यू जैसे ही निकल गया उसके बाद कोची कीजिएगा, तो P का फार्मूला, P का फार्मूला कौन सी है? P का फार्मूला यहाँ एक बटा एफ नहीं लगाएंगे, सौ बटा एफ लगाएंगे, ठीक है। सौ बटा एफ लगाइएगा तो एफ के जगह पे सौ बटा तीन रखिएगा तो तीन ऊपर चला जाएगा। इस तरीके से आप इसको P का मान निकालिएगा तो आंसर आ जाएगा तीन डायोप्टर, ठीक है। यानी कि फाइनल आंसर कितना क्षमता उसका होना चाहिए, तीन डायोप्टर। तो उसके नीचे फिर आंसर लिखेंगे, उसके नीचे आंसर लिखेंगे, क्या लिखेंगे? आ, इस दोष को संशोधित करने हेतु, इस दोष को संशोधित करने हेतु तीन डायोप्टर क्षमता वाला, तीन डायोप्टर क्षमता वाला उत्तल लेंस का प्रयोग करना चाहिए। यानी इसको ठीक करने के लिए कितना डायोप्टर, तीन डायोप्टर, तीन आएगा पी का मान तो वही हो जाएगा। लेकिन दोस्त इसके बाद हम लोगों को क्या बोल रहा है क्वेश्चन में, इसके बाद बोला जा रहा है कि आप इसको चित्र बनाकर भी दिखाइए, ठीक है। तो आप इसको चित्र बनाकर कैसे दिखाएंगे उसको भी चलिए हम लोग काउंट कर लेते हैं। तो सबसे पहले अब लिखिएगा, अब दीर्घ दृष्टि दोष को संशोधित करने हेतु निम्नांकित चित्र को चित्रित किया जाता है, चित्रित किया जाता है। यानी कि अब बोल रहा है कि उसी दीर्घ दृष्टि दोष को ना आप फिगर भी बनाइए। तो फिगर इसका तीन तरीके से बनता है। नंबर ए फिगर, ए में लिखिएगा दीर्घ दृष्टि दोष युक्त नेत्र का निकट बिंदु। क्या लिखेगा ए में? दीर्घ दृष्टि दोष युक्त नेत्र का निकट बिंदु। यानी कि हम लोग ए में जो लिख रहे हैं वो दीर्घ दृष्टि दोष का निकट बिंदु बना रहे हैं। तो इसका फिगर बनता है, सबसे पहले ऐसा पेंसिल से बनाना है, जैसे मान लिया कि एक नेत्र है, ये हो गया हम लोगों का नेत्र, ठीक है, डबल यूज हो गया है यहाँ पे पेन, एक ही बार आपको घुमाना है। ये नेत्र हो गया और नेत्र के एक लेंस को बनाना है, इसको बोलते हैं, ये मानव के अंदर लेंस हो गया। अब यहाँ पे एक अक्ष खींचना है जिसको मुख्य अक्ष कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ से एक वस्तु को रखना है ओ, यही हम लोगों को ऐसा माना जा रहा है कि निकट बिंदु है, और यहाँ से एक रे ऊपर लेंस के ऊपर और एक रे लेंस के नीचे वाला भाग में गुजारते हैं।
अब यहाँ से जो है ठीक ठीक उसके रेटिना पर प्रतिबिंब बनने लगता है, तब हम इसको कहते हैं निकट बिंदु, यानी कि ये जो पहला फिगर बनता है दीर्घ दृष्टि दोष का नेत्र का निकट बिंदु का फिगर बन गया, ठीक है। अब इसका दूसरा चित्र बनाया जाता है दीर्घ दृष्टि दोष युक्त नेत्र, यानी कि जिसको दीर्घ दृष्टि दोष हो गया उसका नेत्र कैसा बनेगा। तो यहाँ बी में लिखिएगा दीर्घ दृष्टि दोष युक्त नेत्र। अब नेत्र वही रहेगा, नेत्र हम लोगों को ये है नेत्र, ये हम लोगों को नेत्र है और इसके अंदर का ये लेंस हो गया उत्तल लेंस, इस सिलियरी मांसपेशियां इसको टांगे हुए है। अब ये हो गया हम लोगों को प्रधान अक्ष या मुख्य अक्ष जिसको कह सकते हैं। और इस बार ओ वस्तु यहाँ है ना, लेकिन अब हमको यहाँ पे ओ डैश हो गया, यानी कि ये वाला ओ वस्तु नहीं स्पष्ट दिख रहा है, स्पष्ट ओ डैश दिख रहा है, इसीलिए यहाँ से हम जो है तीन किरण गुजारते हैं। तो एक ये हो गया, एक बीच वाला प्रधान अक्ष और एक ऊपर। अब यहाँ से जब हम लोग करते हैं तो रेटिना तो इसके पीछे वाला भाग को कहते हैं ना, ये रेटिना के पीछे जाकर कटने लगता है। तो अब रेटिना के पीछे जाके कटने लगता है तभी हम इसको कहते हैं इसको दीर्घ दृष्टि दोष, यानी कि ये हो गया हम लोगों को रेटिना के पीछे वाला कटने वाला। तो ये हो गया बी वाला का चित्र। अब सी नंबर में हम क्या करेंगे, अब हमको दीर्घ दृष्टि दोष हो गया तो इसको ठीक करने के लिए कुछ उपाय करेंगे। तो इसको ठीक करने के लिए आंख के आगे एक अवतल लेंस लगाएंगे। तो देखिए सी नंबर में लिखिएगा दीर्घ दृष्टि दोष का संशोधन, सी नंबर फिगर दीर्घ दृष्टि दोष का संशोधन, ठीक है। अब संशोधन के लिए कैसा फिगर बनाएंगे, सबसे पहले एक नेत्र बना लेना है, एक हो गया नेत्र, ठीक है। अब ये नेत्र में एक उत्तल लेंस होता है, जानते ही हैं, इसको सिलियरी मांसपेशियां जो है से टांगे रहती है, ठीक है। अब यहाँ से एक जो है प्रधान अक्ष, अब इसके आगे नेत्र के आगे भी आपको एक उत्तल लेंस टांगना है, ठीक है। अब हम लोगों को क्या हो गया, तो जहां से पहले ठीक था नेत्र वहीं से अब हम लोगों को किरण यहाँ से देखिए ये क्या कर दिया, सीधा किरणों को कर दिया और यहाँ से वो एकदम बिल्कुल रेटिना पे प्रतिबिंब बनाने लगा। तो इस तरीके से हम बोल सकते हैं कि इसको संशोधित करने हेतु तीन तरह का फिगर बनता है, तीन तरह का चित्र बनता है और यही बनाने के लिए हम लोगों को बोला जा रहा था। पहला वाला फिगर क्या है कि दीर्घ दृष्टि दोष का नेत्र का निकट बिंदु, यानी कि निकट बिंदु का, यानी कि हम लोगों को ये अच्छा नेत्र है, इस नेत्र में कोई खराबी नहीं है, क्योंकि इसका प्रतिबिंब कहाँ बन रहा है, रेटिना पर, पीछे वाला भाग पर बन रहा है। फिर दूसरा में क्या हुआ कि अब जहाँ से वस्तु हमको दिखाई दे रहा था उससे दीर्घ दृष्टि दोष में क्या होता है, दूर की बिंदु स्पष्ट दिखाई देती है, लेकिन निकट की बिंदु स्पष्ट नहीं दिखाई देती है। यानी कि निकट जैसे ही इसको ओडेस किए तो प्रतिबिंब कहाँ बनने लगा? पीछे। रेटिना है यहाँ, लेकिन बन रहा है पीछे, इसलिए हम लोगों को ये कौन सा दोष हो गया? दीर्घ दृष्टि दोष। अब दीर्घ दृष्टि दोष हो गया, उसको ठीक करने के लिए आगे देख रहे हैं उत्तल लेंस का यूज किए हैं, और उत्तल लेंस का यूज किए तो यहाँ से जो किरण निकला कहाँ बनने लगा प्रतिबिंब? रेटिना पर। तब हम इसको बोल सकते हैं कि ये दीर्घ दृष्टि दोष का संशोधन हो गया, ये दीर्घ दृष्टि दोष वाला नेत्र हो गया, और ये पहले से मेरा निकट बिंदु का यहाँ पे प्रतिबिंब बन रहा था। तो कुल मिलाकर ये हम लोगों को चित्र बनाने के लिए बोल रहा, बोला जा रहा था। तो दोस्त आज हम लोग छठा और सातवां क्वेश्चन का हम लोग सॉल्यूशन देखें। अभी भी मतलब eight nine ten eleven total thirteen question है इस चैप्टर में। तो दोस्तों आगे के क्वेश्चंस को अगले दिन हम लोग देखे, देखेंगे। तो आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।